सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Lignocaine injection के बारे में सीखेंगे, जिसे lidocaine injection भी कहा जाता है। यह दोनों ही एक ही दवा की स्पेलिंग है, इन दोनों से आप बिल्कुल ही कंफ्यूज नहीं हो। लिग्नोकेन तथा लिडोकेन एक ही है। लिग्नोकेन एक लोकल एनास्थेटिक एजेंट है, जिसे सामान्य भाषा में हम सुन करने का इंजेक्शन भी कहते हैं। इस वीडियो में इसकी कंप्लीट डिटेल जानेंगे, जिसमें हम जानेंगे क्या क्या स्ट्रेंथ में ये अवेलेबल है, कितनी कितनी पैकिंग में अवेलेबल है, क्या नाम से आपको मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है, सुन करने के अलावा किन किन बीमारियों में इसका प्रयोग लिया जाता है, ICU में इसका क्यों प्रयोग लिया जाता है, जब बिच्छू काटा जाता है तब इसका प्रयोग क्यों लिया जाता है, साथ ही किन किन व्यक्ति को इंजेक्शन नहीं लगाया जा सकता, क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं। और वीडियो के लास्ट में हम जानेंगे इस इंजेक्शन को किस रूट से लगाना है और किस तरीके से लगाना है जिससे अच्छा रिजल्ट मिले। ये सभी बातें इस वीडियो में जानेंगे, इस वीडियो को पूरा देखें जिससे संपूर्ण जानकारी आपको लिग्नोकेन, जिसे lidocaine injection भी कहते हैं, इसके बारे में मिल सके। साथ ही वीडियो को भी इसे लाइक करें और चैनल पर यदि पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल लर्न अबाउट मेडिसिन। चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Lignocaine injection एक लोकल एनास्थेटिक एजेंट है जिसे नमिंग मेडिसिन भी कहा जाता है। Lignocaine injection हमारी नसों को ब्लॉक करके अपना कार्य करता है। Lignocaine injection, जिसे हम लिडोकेन के नाम से भी जानते हैं, ये इंजेक्शन फॉर्म में, जेल फॉर्म में, साथ ही स्प्रे फॉर्म में, सभी फॉर्म में अवेलेबल है। इस वीडियो से पहले मैंने लिग्नोकेन जेल के लिए अलग से वीडियो बनाया है, यदि आप में से कोई देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया है, लिग्नोकेन जेल के बारे में आप जान सकते हैं। Lignocaine injection तथा lidocaine injection ये दोनों ही दवा के जेनरिक नाम है। जब भी आप मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाते हैं तो ये अपने जेनरिक नाम से आसानी से अवेलेबल हो जाती है। साथ ही ये अपने brand name से भी मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। कुछ पॉपुलर brand name जैसे Lox injection, Xylocaine injection, Lignox injection, ये किसके कुछ पॉपुलर brand name है और हो सकता है कोई ब्रांड आपके एरिया में दूसरी अवेलेबल हो, जो आपको आसानी से अवेलेबल हो उसे आप खरीद सकते हैं। और ये जो सभी ब्रांड से एक ही जगह दूसरी सब्स्टिट्यूट की जा सकती है। दोस्तों अगर Lignocaine injection की स्ट्रेंथ की बात की जाए, क्या क्या मात्रा में अवेलेबल है, साथ ही क्या पैकेजिंग में अवेलेबल है, तो जब भी आपने इस इंजेक्शन को खरीदा होगा तो आपने ये ज़रूर से देखा होगा इस पर सर्टेन परसेंटेज लिखे हुए आते हैं, जैसे कि 0.5%, 1% या 2% स्ट्रेंथ में अवेलेबल रहता है। इसमें लिग्नोकेन कितने मिलीग्राम रहता है वो मैं आपको बता दूं। जब भी आप 0.5% का इंजेक्शन खरीदते हैं तो उसमें 5 मिलीग्राम पर 1 ml के स्ट्रेंथ में लिग्नोकेन होता है।
जब वन परसेंट का इंजेक्शन खरीदते हैं उसमें 10 मिलीग्राम पर वन एम एल, साथ ही जो टू परसेंट का है उसमें 20 मिलीग्राम पर वन एम एल लिग्नोकेन इस स्ट्रेंथ में रहता है। और इसकी जो पैकेजिंग है two M L, five M L की एम्पुल पैकिंग में, साथ ही जो टेन एम एल है, twenty M L, thirty M L और फिफ्टी एम एल की वाइल पैकिंग में अवेलेबल है। जो भी आपको सूटेबल हो उसे आप खरीद सकते हैं। अब इस इंजेक्शन के यूजेस के बारे में जान लेते हैं, किन किन स्थितियों में इस इंजेक्शन का प्रयोग लिया जाता है। जैसा कि ये local anaesthetic injection है तो बॉडी के पर्टिकुलर पार्ट जहाँ पे आवश्यकता है उसको सुन्न करने के लिए प्रयोग लिया जाता है। जैसे यदि कोई व्यक्ति है जिसको Minor surgery होनी हो, जैसे शरीर से कोई गांठ निकालनी हो, कोई ऐंठन निकालना हो, तो उस समय उस ऐंठन के चारों ओर lignocaine injection लगा के उसको सुन्न किया जाता है, बाद में कट लगा के ये ऐंठन या गांठ निकाल ली जाती है। इसके अलावा कोई पेशेंट है जिसको डीप कट लग गया हो या कट लंबा लग गया हो, और जब कट लग जाता है तो उस पर Stitches लगाते हैं, और Stitches जब एक से ज़्यादा लगने हो तो उस समय lignocaine injection उस एरिया को सुन करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। उसके बाद में जब Stitches लगते हैं, जब टाँके लगते हैं व्यक्ति को, तो दर्द उसको महसूस नहीं होता है। साथ ही किसी व्यक्ति का अगर बॉडी पार्ट कट गया और बहुत ही ज़्यादा उसको दर्द हो रहा हो तो उस दर्द को कम करने के लिए भी ये इंजेक्शन काफ़ी फ़ायदेमंद है। दोस्तों, आप में से कई दोस्तों ने शरीर पे tattoo बनाए होंगे। जो व्यक्ति डीप tattoo बनाते हैं, बड़े tattoo बनाते हैं, उस समय व्यक्ति को बहुत ज़्यादा दर्द होता है, तो उस दर्द को कम करने के लिए भी जो लिग्नोकेन lidocaine injection है ये प्रयोग लिया जाता है। साथ ही इस इंजेक्शन का प्रयोग डेंटल डॉक्टर्स भी करते हैं। जब व्यक्ति की डेंटल सर्जरी करते हैं, कोई डेंटल प्रोसीजर करते हैं, जैसे कि व्यक्ति का टूथ एक्सट्रैक्ट करना हो, दांत निकालना हो या RCT करनी हो, रूट कैनाल ट्रीटमेंट करना हो, तो उन दोनों ही समय में व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है। तो उस दर्द को कम करने के लिए जो प्रोसीजर है उससे पहले lignocaine injection दिया जाता है और उसके बाद में पेशेंट का जो भी है प्रोसीजर किया जाता है, जिससे कि दर्द व्यक्ति को कम से कम और आसानी से ट्रीटमेंट किया जा सके। दोस्तों, ये सभी इसके सुन करने के यूजेस हैं। सुन करने के अलावा ये lignocaine injection कहाँ कहाँ प्रयोग लिया जाता है उसके बारे में आपको बता दूं। इस इंजेक्शन का प्रयोग ICU में जो हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम के पेशेंट हैं उनके लिए किया जाता है। जब पेशेंट की जो हार्ट रेट है बिल्कुल ज़्यादा, जैसे सौ से ऊपर या बिल्कुल कम साठ से नीचे हो जाती है, तो उस स्थिति में यह यूज़ लिया जाता है। और स्पेशली उस समय लिया जाएगा जब एमियोड्रोन इंजेक्शन, एमियोड्रोन जो दवा है वो या तो अवेलेबल नहीं हो या उससे पेशेंट सेंसिटिव हो या उसमें कॉन्ट्रा इंडिकेटेड हो, तो उस स्थिति में लिग्नोकेन हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम के पेशेंट को ICU के अंदर दी जाती है। इसके अलावा जो पीडियाट्रिक डॉक्टर है वो भी इस lignocaine injection का प्रयोग करता है। जब बच्चा की उम्र चार हफ्ते फोर वीक से कम हो या फोर वीक हो और उसको किसी भी कारण से सीजर आ रहे हैं, दौरे हो रहे हो और फिनोबार्बिटोन दवा देने के बाद में भी ये दौरे सीजर खत्म नहीं हो रहे हो, तो उस समय जो पीडियाट्रिक डॉक्टर है lignocaine injection का प्रयोग करते हैं। दोस्तों, अगर इसका अगला यूज़ की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा प्रचलित है। आप में से कई दोस्तों ने इसके लिए इसको यूज़ भी लिया होगा।
वो है बिच्छू के काटने पर इस इंजेक्शन का प्रयोग लिया जाता है। जब भी बिच्छू डंक मारता है तो व्यक्ति के उस पर्टिकुलर एरिया में बहुत ही ज़्यादा जलन और बहुत ज़्यादा दर्द होता है। उस जलन और दर्द को कम करने के लिए जो lignocaine injection है बहुत फ़ायदेमंद है, इंस्टेंट असर दिखाता है। साथ ही जब बिच्छू डंक मार देता है तो वो उसका विनम होता है, जो जहर होता है, हमारे शरीर में सोडियम चैनल से बाइंड होकर आगे असर करता है। परंतु जब lignocaine injection दे दिया जाता है तो वो lignocaine injection सोडियम चैनल को ब्लॉक कर देता है और सोडियम चैनल ब्लॉक होने के कारण वो जो बिच्छू का वेनम है उसे बाइंड नहीं हो पाता और आगे असर नहीं कर पाता। इस तरह से ये कार्य करता है और इसी कारण से lignocaine injection जब बिच्छू काटा जाता है तो दिया जाता है। दोस्तों, बिच्छू काटने के लिए जो ड्रग ऑफ चॉइस है डॉक्टर्स के वो प्राजोसिन है। Lignocaine injection के अलावा प्राजोसिन इंजेक्शन तथा टेबलेट ये भी डॉक्टर अपने अनुसार इसमें प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों, इसका एक कंप्लीट यूज़ था और हो सकता है जो मैंने यूज़ बताएं, इसके अलावा किसी अन्य प्रॉब्लम में डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस से इसका प्रयोग ले। दोस्तों, जब भी आप इस इंजेक्शन को खरीदेंगे, चाहे वो lox injection हो, xylocaine injection हो, Lignocaine injection हो, उस वाइल पे अगर आप देखेंगे तो आपको लिखा हुआ मिलेगा only for infiltration and nerve block and not for caudal और एपिड्यूरल यूजेस। यह क्या है इसको मैं बता दूं। इसका मतलब है कि आपको सिर्फ सरफेस पे नर्व ब्लॉक करने के लिए इसका प्रयोग लेना है। इसको ऑपरेशन से पहले बॉडी को सुन करने के लिए प्रयोग नहीं लेना है, नहीं इसको प्रेगनेंसी के जब डिलीवरी होती है तो चाइल्ड बर्थ के समय यूज़ लेना है। इन दोनों का मतलब ये होता है। दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा प्रयोग लिए जाने वाले इंजेक्शन है, पेशेंट में सुन करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद और दूसरे यूजेज में हमने जो जाने थे उसके लिए प्रयोग आता है। लेकिन कुछ पेशेंट ऐसे हैं जिनको ये इंजेक्शन नहीं लगा सकते, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, उनके हम बारे में जान लेते हैं कौन कौन से वो पेशेंट हैं। यदि कोई पेशेंट है जिसको हार्ट ब्लॉकेज हो, सेकेंडरी या थर्ड स्टेज पे हो, तो उसे इंजेक्शन नहीं लगाया जाएगा। हार्ट रिदम रिलेटेड कुछ डिसऑर्डर हो उसे इंजेक्शन नहीं लगाया जाएगा। लीवर रिलेटेड, किडनी रिलेटेड कोई समस्या उसे हो, ब्लड सर्कुलेशन संबंधी कोई समस्या हो, कॉर्न या Corn product से वो एलर्जिक हो, या वो पेशेंट कभी भी पास्ट में किसी प्रकार के लोकल एनेस्थेटिक एजेंट से एलर्जिक या हाइपर सेंसिटिव रहा हो, इन सभी पेशेंट को यह दवा नहीं दी जाती। यदि आपको प्रॉब्लम है ये सभी और आपको lignocaine injection डॉक्टर लगा रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर से एक बार इन सभी कंडीशन के बारे में बता लें, जिससे कि आपको जो सूटेबल इंजेक्शन है वो लगाया जा सके, आपको किसी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़े। दोस्तों, वीडियो में आगे हम जानते हैं lignocaine injection, जिसे हम lidocaine injection के नाम से भी जानते हैं, इसके क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं यदि किसी व्यक्ति को होते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को जहां पे इंजेक्शन लगा है at the site of injection, वहां पे एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है, जैसे उसको वहां पे रेडनेस हो जाना, रे-, रेशेस हो जाना, खुजली होना, ये समस्या हो सकती है। इसके अलावा उसको नींद आना, चक्कर सा आना, व्यक्ति को पूरे शरीर में गर्म या ठंडा लगना, विजन उसका चेंज हो सकता है, डबल दिखना या धुंधला दिखाई देना, कान में घंटी सी बजने उसको आवाज़ आ सकती है, पूरे शरीर में ट्रेमर हो सकता है, ऐंठन आ सकता है या मरोड़ उसको महसूस हो सकते हैं। व्यक्ति की स्किन का कलर चेंज हो जाना, घबराहट होना, हार्ट रेट का कम या ज़्यादा हो जाना, निगलने में तथा श्वास लेने में समस्या होना, ये कुछ साइड इफेक्ट जो मोस्ट कॉमन है। इसके अलावा कोई दूसरे साइड इफेक्ट आपको हो सकते हैं। यदि ऐसा हो तो तुरंत अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म करें जिससे कि आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जा सके और फ्यूचर में इस इंजेक्शन का आप प्रयोग नहीं करें। दोस्तों अब वीडियो क्लास में हम जान लेते हैं Lignocaine injection की डोज क्या रहती है, किस तरह से इसको लगाया जाता है, कौन से रूट से इसको लगाते हैं। Lignocaine injection जो लोकल एनास्थेटिक है, इसको आईवी इंट्रावीनस तथा एससी सब क्यूटेनियस दोनों ही रूट से लगाया जाता है। जब इसको सुन करने के लिए प्रयोग लेते हैं तो उस समय एक तो सबक्यूटेनियस लगाते हैं और जो आसपास के मसल्स हैं उन सब में भी इसको लगाया जाता है। और जब इसको आईवी इंट्रावीनस लगाते हैं तो उस समय इसकी जो डोज रहती है चार मिलीग्राम पर किलो बॉडी वेट से रहती है और ये हमेशा ICU में जो हार्ट के पेशेंट हैं उन्हें उस समय आईवी लगाया जाता है। ये डोज उस समय की है और एक बार में 300 मिलीग्राम से ज़्यादा इंजेक्शन पुश नहीं किया जाता है। अगर बात करें सुन करने के लिए इसको कैसे प्रयोग करते हैं तो दोस्तों जब भी किसी व्यक्ति को कट लग जाए या किसी गांठ का उसको बाहर निकालना हो या tattoo बनाना हो, किसी प्रकार से आपको सुन करने की आवश्यकता हो तो जहाँ पे भी सुन करना है उस जगह पे इस इंजेक्शन को लेके आप सबक्यूटेनियस अगर चोट लगी है तो पूरे एरिया में आपको मसल्स में भी इस इंजेक्शन को लगाना है और लगभग एक से डेढ़ सेंटीमीटर एरिया को सुन करना है। और जब इस इंजेक्शन को आप लगाते हैं तो तीन मिनट में अपना यह असर बताना शुरू कर देता है और लगभग दो से तीन घंटे तक ये उस जगह को सुन रखता है। और इस दौरान आप उस जो भी प्रोसीजर है, डेंटल एक्सरे का है या कोई टाँके वगैरह लगाने, वो काम कर सकते हैं। इसकी कितनी क्वांटिटी लगानी होती है वो सिर्फ और सिर्फ जो चोट है, जो अफेक्टेड एरिया है उस पर डिपेंड करता है। यदि आप दांत के लिए यूज़ लेते हैं तो कई बार जीरो पॉइंट पाँच या वन एम एल या टू एम एल सफिशियंट होता है। जब बड़ी इंजरी हो तो फाइव एम एल पर लगाया जा सकता है। तो उस जगह पर डिपेंड करता है कितनी क्वांटिटी यूज़ लेनी है। इंजेक्शन लगाने के दो तीन मिनट बाद में आप पेशेंट से पूछ सकते हैं, यदि आप पेशेंट हो तो एक बार टच करके देख सकते हैं आपको सुन हुआ है नहीं हुआ है। और जब भी ये इंजेक्शन लगाया जाएगा तो पेशेंट को उस पर्टिकुलर एरिया पे भारीपन महसूस होगा या सूजन आए जैसा लगेगा, लेकिन ऐसा होता नहीं, सिर्फ पेशेंट को महसूस होता है, उसे ही हम सुन करना कहते हैं। और यह जो इंजेक्शन है प्रेग्नेंट लेडी तथा ब्रेस्ट फीडिंग मदर, इन दोनों को ही लगाया जा सकता है, बिल्कुल सेफ है। यदि किसी प्रकार की समस्या हो तो लगा सकते हैं। और इस इंजेक्शन का जो प्रयोग है सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर के इंस्ट्रक्शन पे, डॉक्टर की एडवाइस पे ही करें, बिना डॉक्टर की सलाह इसका प्रयोग नहीं करें। ओवरडोज होने पर काफ़ी समस्या कर सकता है, जो नर्व है परमानेंटली डैमेज हो सकती है, ये सब बिल्कुल आप ध्यान रखें। और यह जो इंजेक्शन है सिर्फ और सिर्फ इंस्टीट्यूशनल यूज़ और क्लिनिकल यूज़ के लिए है, घर पे इसका प्रयोग नहीं करें। तो दोस्तों ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने Lignocaine injection के बारे में आपको बता दी, जिसे हम lidocaine injection के नाम से भी जानते हैं। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिली और वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको जोर से पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी ये काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर जो उसे सब्सक्राइब कर दें और जो पास में बेल आइकन है इसे ज़रूर दबाएं, जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें।
आप थे अपना दोस्त मोहित दादी के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine uses.